हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरी वीडियो में फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कंपोनेंट्स क्या होते हैं और कंपोनेंट्स हम कैसे बना सकते हैं, कैसे कॉल कर सकते हैं, उसका क्या फ़ायदा होता है। ऑफिशियली अगर देखा जाए तो ये जो ऐप हमारा कंपोनेंट है, अभी तक दो ही कंपोनेंट यहाँ पर है, एक हमारा मेन कंपोनेंट है, एक ऐप कंपोनेंट है। ये जो ऐप कंपोनेंट है इसके अंदर हम ज़्यादा कोडिंग करते नहीं, जैसे हमने यहीं पे मॉडिफिकेशन करते जा रहे हैं, ऐसा कुछ करते नहीं है। हम अलग से कंपोनेंट बनाते हैं और उस कंपोनेंट में सारा काम करके यहाँ पे कॉल कराते हैं। तो ये जो मैंने काम लास्ट वीडियो में करके दिखाया था डायनेमिक रेंडरिंग वगैरह का, इसको मैं अब कंपोनेंट में डाल के इसको यूज़ करता हूँ और आपको बताता हूँ कि कंपोनेंट होता क्या है, एक नॉर्मल फंक्शन और कंपोनेंट में क्या अंतर होता है, ध्यान रखिएगा। सबसे पहले ये जो एस आर सी फोल्डर है, यहाँ पे हम एक फोल्डर बना लेते हैं जिसका नाम मैं रखूँगा कंपोनेंट। तो ये जो कंपोनेंट्स हैं यहाँ पे मैं अपने बनाऊंगा, तो पहले मैं कंपोनेंट बना रहा हूँ यहाँ पे dynamic rendering dot J S X. तो इसमें डायनेमिक रेंडरिंग के सारा कोड होगा, मतलब जो मैंने यहाँ पे कोड लिखा वो सारा होगा। तो मैं इसको यहाँ से उठा के कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे ला के पेस्ट कर देता हूँ। बड़ा सिंपल है, बस मुझे कॉपी करना है, इसकी जरूरत मुझे नहीं पड़ेगी, हटा देता हूँ। अब ध्यान से देखना, अब ये जो फंक्शन है यहाँ पे इसका नाम सेम होना चाहिए जो मैंने फाइल का नाम रखा है। तो मैं यहाँ पे रखूंगा डायनेमिक रेंडरिंग, इस तरह से, ठीक है जी, डायनेमिक रेंडरिंग जो फंक्शन का नाम था, इसी को मैं यहाँ पे लिखूंगा क्योंकि ये सेम होना चाहिए। ऐसे यहाँ पे सेम हो गया, ठीक है जी। अब मेरा ये कोड बन गया आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, सारा काम कर रहा है। ये जो मैंने React 19 लिखा है इसको मुझे लिखने की जरूरत नहीं है, ये मैं ऐप में ही लिखूंगा और यहाँ पे मैं इसको सिर्फ डायनेमिकली रेंडर कर रहा हूँ। तो मेरा काउंटर का काम चलेगा और ये काम यहाँ पे फिट कर दिया मैंने। अब ये जो ऐप है यहाँ पे इसको क्लीन कर लेते हैं। यहाँ पे कुछ भी इस तरह की चीज़ डालने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसको क्लीन रखते हैं ऐसे, और यहाँ पे इसको उड़ा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है। यहाँ पे बस एक लाइन लिखी है ये वाली, और ये जो मेरा कंपोनेंट है इसको यहाँ पे कॉल करा लेते हैं। ध्यान देना कॉल कैसे कराएंगे। कॉल कराने के लिए इसको इंपोर्ट करना होगा, तो इंपोर्ट ये अपने आप हो जाता है जब मैं इसको यूज करूंगा। मैंने लिखा यहाँ पे डायनेमिक रेंडरिंग ऐसे लिखे गया और मैंने टैब दबा दिया। टैब दबाते ऊपर इंपोर्ट हो जाएगा। और ऐसे जैसे हम एक टैग को यूज करते हैं और सेल्फ क्लोजिंग टैग जो होता है, जैसे बी आर अगर मैं यूज करूंगा तो मैं उसको ऐसे सेल्फ क्लोज करूंगा, तो सेल्फ क्लोजिंग टैग की तरह इसको यूज कर सकते हैं अगर इसके अंदर कोई और वैल्यू नहीं जा रही है। अगर कोई वैल्यू जा रही है, इसके अंदर आप चाइल्ड कंपोनेंट सेंड कर रहे हैं, वो भी दिखाएंगे कैसे करेंगे, तो फिर आप इसको टैग की तरह, जैसे डिव टैग यूज हो रहा है, जैसे एच वन यूज हो रहा है, ऐसे भी यूज कर सकते हैं। बट फिलहाल के लिए आप इसको ऐसे सेल्फ क्लोजिंग टैग की तरह यूज करेंगे। तो आप देखना आपका कोड सेपरेटली यहाँ पे चला गया और आपने इसको यहाँ पे यूज कर लिया। ये ऐप वाला जो हमारा कंपोनेंट है हमेशा खाली रहता है, इसके आउटपुट में कुछ भी चेंज आपको नहीं दिखाई देगा। देखो सिंपल सा है, सब ऐसे ही रहेगा जैसे पहले चल रहा था। अगर मैं इसकी वैल्यू को जीरो कर देता हूँ, देखो ऑटोमेटिकली जो हमने सेटिंग करी हुई थी वो अपने आप आ जाएगी, कुछ भी यहाँ पे चेंज नहीं होगा क्योंकि ये कंपोनेंट है। अब क्वेश्चन राइज होता है कि जी कंपोनेंट होता क्या है। अब मैं यहाँ पे आपको इसकी डेफिनेशन लिख देता हूँ कि कंपोनेंट क्या होता है। ध्यान से देखिएगा, component is a special function that always return वैल्यू। ध्यान दीजिएगा, ऑलवेज रिटर्न वैल्यू। और यहाँ पे इसको कमेंट कर देते हैं ताकि एरर ना दे। तो मैंने यहाँ लिखा कि component is a special function that always return value. ध्यान दीजिएगा, ये फंक्शन है लेकिन ये वैल्यू रिटर्न कर रहा है। समझ में आ रहा है? पहला स्टेप यहाँ पे ऑलवेज रिटर्न ए वैल्यू। दूसरा स्टेप यहाँ पे जो हम लिखने वाले हैं वो है कि component always return JSX और JSX expression. ध्यान दीजिएगा, दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। जो कंपोनेंट्स होते हैं वो स्पेशल मेथड ही होते हैं जो रिएक्ट के लिए काम करते हैं, जो हमेशा कोई वैल्यू रिटर्न करते हैं। लेकिन ये कंडीशन है जो वैल्यू रिटर्न करेंगे वो JSX होनी चाहिए या JSX expression होनी चाहिए, क्योंकि आप तभी इसको इस JSX के अंदर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ऐप के अंदर भी JSX है और इसके अंदर भी JSX होगा तभी यूज़ हो सकता है। अगर आप यहाँ पे JSX use नहीं करेंगे तो यहीं पे एरर आ जाएगी, आपका कंपोनेंट काम नहीं करेगा। तो ये जो कंपोनेंट्स होते हैं ये स्पेशल काइंड ऑफ फंक्शंस होते हैं जो हमेशा वैल्यू रिटर्न करते हैं और इनकी जो वैल्यू होती है वो JSX या JSX expression की फॉर्म में ही होती है। अब आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि जो अगर फंक्शन आपका है कोई, वो वैल्यू रिटर्न कर रहा है लेकिन वो वैल्यू जावास्क्रिप्ट के कोड के फॉर्म में रिटर्न हो रही है या कोई वेरिएबल के फॉर्म में रिटर्न हो रही है लेकिन वो JSX नहीं है, तो वो काम नहीं करेगी। ध्यान रखिएगा। दूसरा तरीका है कि आपने यहीं पे JSX नोटेशंस के अंदर कोई वैल्यू, सिर्फ एक टेक्स्ट की वैल्यू या कोई आउटपुट आप रिटर्न करा रहे हो और लेकिन यहीं पे आपने JSX expressions लगा दिए हैं ऐसे, तो भी वो फंक्शन काम कर जाएगा। ध्यान रखिएगा। लेकिन कोशिश करिएगा कि वो जो वैल्यू है वो हमेशा JSX के फॉर्मेट में रिटर्न हो ऐसे, और अगर सिंगल वेरिएबल की कोई वैल्यू है तो जब उसे हम यहाँ पे कॉल कराएंगे तो उसे JSX expression के अंदर ही कॉल कराएंगे। ये आप ध्यान रखिएगा, ऐसे आप कॉल नहीं करा सकते उसको। अगर आपकी वैल्यू, आपका कोई कंपोनेंट जो है वो फंक्शन की तरह काम कर रहा है, कंपोनेंट की तरह काम नहीं कर रहा है, तो फिर आप उसको इस तरह से कॉल कराएंगे, जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ डायनेमिक रेंडरिंग, और ऐसे कॉल कराएंगे। ध्यान रखना, ये है कंपोनेंट और ये जो रिटर्न होके आ रहा है ये है फंक्शन कॉलिंग। दोनों में अंतर है, देखने में एक जैसे लगेंगे, काम एक जैसा लगेगा, लेकिन ये फंक्शन कॉलिंग हो जाएगी, ये कंपोनेंट हो जाएगा। तो फंक्शन कॉलिंग में और कंपोनेंट में अंतर होता है। अगर कोई फंक्शन है जो JSX return नहीं कर रहा है तो उसे JSX के अंदर ही कॉल कराया जाएगा, वो भी तब जब उसकी वैल्यू वैलिड होगी, अदरवाइज वहां पे एरर आ जाएगा। तो आपको याद रखना है कि फंक्शन जो होते हैं वो स्पेशल, जो फंक-, जो कंपोनेंट्स होते हैं वो स्पेशल फंक्शंस होते हैं और वो हमेशा वैल्यू रिटर्न करते हैं। अगर कोई ऐसा फंक्शन है जो वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा है तो इसका मतलब वो नॉर्मल फंक्शन है, वो कंपोनेंट नहीं है। I think आपको समझ में आ गया होगा और मैंने कैसे कन्वर्ट किया इसको ये समझ में आ गया होगा। आगे से हम कंपोनेंट्स ही यूज़ करेंगे और हम इन कंपोनेंट्स के अंदर ही कोड करेंगे और ऐप के अंदर उसको कॉल कराएंगे, क्योंकि ऐप के अंदर ज़्यादा कुछ कोड वोड हम लिखते नहीं है, अदरवाइज प्रॉब्लम आ जाती है, डीबगिंग सही से हो नहीं पाती। हम लोग मॉडुलर प्रोग्रामिंग अप्रोच फॉलो करेंगे, अपना कंपोनेंट बनाएंगे, उसमें कोड लिखेंगे और ऐप के अंदर उसे कॉल करा लेंगे।
अगर आपको समझ में आ गया हो यहाँ पे कि कंपोनेंट्स क्या होते हैं, उनको कैसे कॉल कराते हैं, कैसे बनाते हैं, सब चीज़ें ईजी हैं। अगर आपको समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।